हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess Videos में। फर्स्ट ऑफ ऑल सॉरी कि इतने दिनों से मैं कुछ वीडियो नहीं डाल पाया। अब से ट्राई करूंगा कि मैं रेगुलर जो है वो वीडियो डालूँ। आज के इस वीडियो में हम जादूगर की एक और बेहतरीन गेम देखेंगे जो कि उन्होंने 1964 में Freysteinn Thorbergsson के सामने खेली थी, जहां पे Freysteinn के White पीसेस थे और उन्होंने गेम की शुरुआत डी फोर से की। जादूगर ने रिप्लाई दिया knight to F six and now C four, G six, knight to C three, bishop to G seven, King's Indian, E four, now castling short, F four and D six game में खेला गया। सो, यहाँ पे White के पास जो है काफ़ी बढ़िया सा सेंटर है, बट ब्लैक जो है जब चाहे सी फाइव या तो जो है ई फाइव करके uh, इस चेन को ब्रेक कर सकता है। I mean इतने बड़े सेंटर को जो है ब्रेक करने की ट्राई करता है। यहाँ पे knight to F three white ने खेला and now C five centre पे अटैक है, डी फाइव। सो White ने जो है क्वीन साइज क्वीन साइड जो है स्पेस गेन की है and now E six. Again देखिए जो है लगातार जो है ब्लैक पहले बिल्डअप करने देता है, then White के सेंटर पे अटैक करता है। Bishop to E two, now pawn captures on D five, E captures on D five and इस पोजीशन में जो है बी फाइव Mikhail Tal ने खेला। सो रीज़न क्या है बी फाइव खेलने के पीछे का? देखिए यहाँ पे दो रास्ते हैं कि आप जो है बी फाइव पे कैप्चर करो। एक है नाइट कैप्चर्स बी फाइव, दूसरा है पॉन कैप्चर्स बी फाइव। अगर पॉन कैप्चर्स बी फाइव आता है then bishop to B seven I guess and white जो है I mean sorry black जो है लगातार White के सेंटर डी फाइव पॉन पे अटैक कर सकता है, लाइक नाइट यहाँ से नाइट बी सिक्स, बिशप जो है बी सेवन पे। प्लस अगर देखा जाए तो जैसे ही वो सेंटर का पॉन चला जाता है सिंपली ब्लैक अपने पॉन जो है वो पुश कर सकता है आगे। सो पोजीशन जो है वहाँ पे ब्लैक के लिए जो है कोई इतनी बुरी नहीं है, काफ़ी अच्छी है। सो बी फाइव के बाद White ने खेला knight captures on B five and now knight to E four. Point ये है कि अगर आप नाइट सी थ्री खेलते हो तो वापस पॉन देना पड़ेगा और इस पोजीशन में White ने कैसल किया and now A six knight पे अटैक है और कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि यहाँ पे White को नाइट सी थ्री करके पॉन वापस दे देना चाहिए, जहाँ पे knight captures, pawn takes, bishop takes and rook B one और ये गेम जो है वो तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है। बट हमारी गेम में ए सिक्स के बाद नाइट टू ए थ्री खेला गया और अब देखिए कि नाइट जो है इतनी जल्दी गेम में नहीं आ सकती है और दूसरी ओर बिशप का रास्ता जो है वो काफ़ी बढ़िया ओपन है, मतलब कभी भी जो है पॉन बी टू पुश नहीं हो सकता। अगर आपको पुश करना है then रुक बी वन खेलना पड़ेगा, उसके इसमें बिशप एफ फाइव वगैरह सब कुछ आ सकता है। सो बेसिकली एक पॉन के बदले में ब्लैक के पीसेस के पास जो है काफ़ी अच्छी एक्टिविटी है। यहाँ पे रुक टू ए सेवन खेला गया और काफ़ी कमाल की मूव है क्योंकि सीधा ही रुक जो है ई सेवन पे आ रहा है, जहाँ पे ब्लैक जब चाहे रुक को डबल कर सकता है। Bishop to D three, knight पे अटैक है, rook to E seven and now knight to C two, knight की पोजीशन इंप्रूव करने की try, rook F to E eight, E file open है तो उधर जो है जस्ट रुक की बैटरी बनाई Mikhail Tal ने and now rook to E one white ने खेला, knight to D seven and now knight to E three Knight d to f six and queen to c two game में खेला गया। And now knight to h five, so f four pawn पे अटैक है। और यहाँ पे जी थ्री करके जो है पॉन को सेव किया और इस पोजीशन में कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि बिशप टू डी सेवन जो है वो ब्लैक के लिए ओके है, मतलब बिशप डी सेवन खेलना चाहिए। बट Mikhail Tal ने जो है अपना डार्क स्क्वायर बिशप दे दिया with bishop to d four. So reason क्या हो सकता है यहाँ पे डार्क स्क्वायर बिशप देने का? नॉर्मली क्या होता है कि जब आप फियांचेटो स्ट्रक्चर खेलो तो उस टाइम पे अपना बिशप जो है आप संभाल के रखते हो, राइट, और स्पेशली नाइट के सामने वो बिशप चला जाए देन ओपोनेंट का काउंटर पार्ट जो है वो काफ़ी एक्टिव हो जाता है। बट इस केस में White का खुद का पॉन जो है वो एफ फोर पे उस बिशप की एक्टिविटी को रिस्ट्रिक्ट करता है। दूसरी ओर नाइट भी जो है वो ई थ्री पे वहाँ पे पड़ी हुई है एंड White के दूसरे पीसेस जो है वो ब्लैक के किंग तक पहुँच नहीं सकते। सो शायद इसलिए Mikhail Tal ने जो है यहाँ पे बिशप टू डी फोर खेला एंड White को अलाउ किया कि वो knight captures on d four खेले and after c captures on d four knight to g two game में खेला गया। और देखिए नाइट की पोजीशन जो है इतनी अच्छी नहीं है और यहाँ पे अगर आपको इस बिशप को एक्टिव करना है देन पॉन पुश कभी ना कभी खेलना पड़ेगा। बट उस केस में आप एक पॉन दे रहे हो और बाद में बिशप के पास I mean bishop H six तक तो पहुँच सकता है, लेकिन उसके बाद क्या दूसरे पीसेस जो है वो ब्लैक के किंग तक नहीं पहुँच सकते। इस पोजीशन में knight to g five actually Mikhail Tal ने खेला। पॉइंट ये है कि यहाँ पे से आप जो है नाइट को कैप्चर करते हो then rook rook captures rook आ रहा है, knight captures and again rook captures rook, और बाद में जो है हम क्वीन ई सेवन करके खेल सकते हैं। सो वहाँ पे बेसिकली बिशप भी पिन रहेगा, राइट, और हाँ, उसकी वजह से जो है रुक की एक्टिविटी भी उधर नहीं होगी। और दूसरी ओर ब्लैक के पीसेस जो है वहाँ पे काफ़ी एक्टिव हो सकते हैं, मतलब बिशप जो है वो जी फोर या तो जो है एच थ्री से गेम में आ सकता है। सो पोजीशन जो है वो सिंपली उधर ब्लैक के लिए अच्छी हो जाती। सो इसलिए पहले रुक कैप्चर्स ऑन ई सेवन खेला गया and now knight to h three check पहले and after king to f one, जबकि आप वहाँ पे जो है किंग टू एच वन भी खेल सकते हो, but king f one better है ताकि आगे चल के कोई जो है बैक रैंक टैक्टिक्स इतनी बड़ी ना आए। And now just rook captures on e seven, bishop to d two, white ने अपना लास्ट पीस निकाला एंड माइट भी यहाँ पे आगे चल के वो जो है जस्ट रुक टू ई वन खेलना चाहता है। इस पोजीशन में Mikhail Tal ने खेला knight to f six and now knight to h four. G two पे नाइट कुछ कर नहीं रही है, so knight to h four and then might be knight to f three का यहाँ पे आइडिया हो सकता है। नाइट जी फोर Mikhail Tal ने खेला, सो उनका आइडिया है नाइट कैप्चर्स ऑन एच टू का, so knight to f three, h two pawn को भी सपोर्ट किया, नाइट की पोजीशन भी जो है इंप्रूव की and now rook to e three, और इस रुक को कैप्चर नहीं किया जा सकता। रीज़न ये है कि अगर बिशप कैप्चर्स आप खेलते हो देन सिंपली नाइट कैप्चर्स और उधर जो है फोर्क में क्वीन जा रही है। उसी तरह से रुक टू ई थ्री के बाद से आप जो है knight captures on D four की ट्राई करते हो पहले, पर देन उस केस में Mikhail Tal जो है वो knight captures on A four खेल सकते हैं। पॉइंट है again bishop capture E three, then simply वहाँ पे नाइट नाइट टेक्स ऑन जो है ई थ्री में क्वीन जा रही है। सो इस पोजीशन में आप जो है पॉन कैप्चर्स खेलते हो, बट देन क्वीन का रास्ता ओपन हो जाएगा queen to simply H four पे, और यहाँ पे फिलहाल के लिए जो है चेकमेट की थ्रेट है। सो क्या होगा कि आपको जो है बिशप टू ई वन जैसा कुछ खेलना पड़ेगा, उस केस में queen to H three check and then उसके बाद जो है रुक कैप्चर्स ऑन डी थ्री हम खेल सकते हैं, और यहाँ पे जो है ब्लैक की पोजीशन काफ़ी बढ़िया है। बट एनीवेज गेम में चलते हैं जहाँ पे रुक टू ई थ्री के बाद गेम में खेला गया king to G two and now queen to E seven, और इस पोजीशन में जो है actually just king captures on knight का सवाल ही नहीं है, क्योंकि उधर जो है रुक कैप्चर्स ऑन डी थ्री आ रहा है। जैसे ही आप मारते हो simply knight to F two check में जो है क्वीन चली जाएगी, वो डबल चेक होगा। सो गेम जो है वो काफ़ी जल्दी फिनिश हो जाएगी, या इनफैक्ट हम कह सकते हैं कि शायद नाइट टू ई थ्री भी वहाँ पे जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेगा। बट एनीवेज बेसिकली इस नाइट को कैप्चर नहीं किया जा सकता। इस पोजीशन में खेला गया rook to E one and now knight captures on F four check, G captures on F four, rook takes on E one and now knight captures on E one. So अगर रुक कैप्चर्स ऑन ई वन के बाद से आप जो है बिशप कैप्चर्स ई वन खेलते हो, देन अगेन जो है knight to E three fork में क्वीन जा रही है। सो, इसलिए रुक टेक्स ऑन ई वन के बाद नाइट कैप्चर्स ऑन ई वन जो है वो खेलना force and now queen to H four. So यहाँ पे थ्रेट है queen F two, queen captures H two. So इस पोजीशन में बिशप टू सी वन खेला गया। आपको ये खेलना फोर्स है, क्योंकि अगर आप जो है सेम बिशप को दूसरे डायगोनल में रखते हो then knight to E three में जो है क्वीन जा रही है। सो इसलिए bishop to C one and now queen captures on E one, और गेम में खेला गया एच थ्री एंड नाइट पे अटैक है and now knight to H six and now F five. Finally computer suggest कर रहा है कि ये जो है गलती है, वहाँ पे White को ट्राई करना चाहिए queen to D two, queen exchange करने की ट्राई, बट उस केस में भी जो है वो ब्लैक की पोजीशन काफ़ी अच्छी है। ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे जो है वो हम एक्सचेंज ही करें, क्योंकि बीच में पॉन था। सो सिंपली हम जो है क्वीन टू एच फोर वगैरह कुछ खेल सकते हैं, या फिर क्वीन को जो है ई फाइव पर रख सकते हैं। इस पोजीशन में Mikhail Tal ने खेला knight captures on F five and now bishop to F four. So ये पॉइंट था बिशप एफ फोर, मतलब कि एफ फाइव करके जो है आप एटलीस्ट इस बिशप की पोजीशन तो कुछ इंप्रूव करो, बट अभी जो है काफ़ी देर हो चुकी है। यहाँ पर Mikhail Tal ने खेला knight to H four check and now king to H two, knight to F three check and now king to G two and finally bishop captures on H two. देखिए इस बिशप की कभी मूव ही नहीं हुई है, और जैसे कि इस बिशप की जैसे ही इस बिशप की मूव हुई यहाँ पे गेम जो है फिनिश हो रही है। इस पोजीशन में दो रास्ते हैं, आप जो है king captures on H three खेल सकते हो, बट उस केस में queen to H four check King to G two and simply उधर जो है नाइट टू ई वन में क्वीन जा रही है। So bishop captures on H three के बाद खेला गया king captures on H three and now queen to G one. So यहाँ पे थ्रेट क्या है? थ्रेट ये है कि हम सिंपली जो है बिशप टू जी फोर खेलना चाहते हैं, check king to just E four and F five करके जो है चेकमेट कर देना चाहते हैं। इस पोजीशन में बिशप कैप्चर्स जी सिक्स खेला गया ताकि अब जो है आप बिशप जी फोर खेलो, बट देन क्या होगा, उधर जो है किंग भाग सकता है, राइट, सॉरी वहाँ पे जो है एफ फाइव पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि उसमें जो है bishop captures F five return होगा। सो इसीलिए बिशप कैप्चर्स जी सिक्स का सेक्रीफाइस दिया गया है। But now queen to just G four check and after king to F two simply उधर जो है king cap queen captures on F four check दिया गया, क्योंकि क्वीन टू जी फोर के बाद से आप जो है uh, यहाँ पे ट्राई करते हो like king to E four, but then उस केस में दोस्तों मिनिमम जो है क्वीन कैप्चर जी सिक्स और बाद में क्वीन चली जाएगी। सो इसलिए queen to G four check के बाद king F two, but now just queen captures on F four check and after king to G one यहाँ पे Mikhail Tal ने जो है एच पोन से बिशप को कैप्चर कर लिया और उनके पास जो है एक एक्स्ट्रा पीस है प्लस ऑनगोइंग अटैक है। सो इस पोजीशन में White ने डिसाइड किया कि वो आगे नहीं खेलेगा, उसने रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों कैसी लगी आपको जादूगर की ये गेम और आज का वीडियो? आई होप मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।